नमस्कार, NewsClick में आपका स्वागत है। आप देख रहे हैं present, past and the future का नया एपिसोड। इस कार्यक्रम में ज़्यादातर समय समकालीन घटनाओं की बातें मैं करता हूं और मेरे गेस्ट अतीत से जुड़ी हुई बातों का जिक्र और विश्लेषण करते हैं। फिर हम साथ साथ भविष्य की कल्पना करते हैं। इस बार मगर रोल्स कुछ रिवर्स कर लिया गया है। डिस्कशन का विषय जवाहरलाल नेहरू विश्वविद्यालय में हाल की घटनाएं हैं। JNU मेरी बीती हुई जिंदगी का हिस्सा है। मैं आज जो कुछ भी हूं शायद नहीं बन पाता अगर इस यूनिवर्सिटी में मैंने कुछ चंद साल नहीं बिताए हुए होते। यूनिवर्सिटी एक लैटिन शब्द से डिराइव्ड है जिसका मतलब है अध्यापकों और अध्ययन करने वालों का समुदाय। जब से JNU का गठन उन्नीस सौ उनहत्तर में हुआ था तब से यूनिवर्सिटी की एक खास छवि थी। छोटा ही सही मगर शुरू से ही बहुत प्रेस्टीजियस था विश्वविद्यालय। शुरू से JNU के ऑल्टरनेट एजुकेशनल सिस्टम के लिए प्रसिद्ध हो गई। इंटरडिसिप्लिनरी अप्रोच, एग्जामिनेशन सिस्टम में फेरबदल और सबसे अहम स्टूडेंट फैकल्टी रिलेशंस का डेमोक्रेटाइजेशन यहाँ की खासियत थी। हालांकि JNU को कम्युनिस्ट गढ़ कहा जाता है, लेकिन यहाँ हर तरह के विचारधारा के लिए जगह है। कंडीशन सिर्फ एक है, यूनिवर्सिटी के डेमोक्रेटिक ट्रेडिशन को एक्सेप्ट करना। जिस साल मैं JNU आया था, छात्रों के गुटों के बीच चर्चा और बहस का मूल इशू अफगानिस्तान में सोवियत यूनियन का हस्तक्षेप। JNU को हमेशा से सत्ता पक्ष ने टेढ़ी आंख से देखा है। कारण अनेक थे। इमरजेंसी के दौरान यहां बहुत प्रोटेस्ट हुए थे। इंदिरा गांधी जब उन्नीस सौ अस्सी में दोबारा पीएम बनने के बाद उनकी विजिट प्लान की गई तो उसके लिए छात्रों ने बहुत प्रोटेस्ट किया। अल्टीमेटली जिस गेट से उनकी एंट्री प्लान थी वहां से वो नहीं आ सकी और दूसरे गेट से आना पड़ा। अस्सी के दशक में बहुत सिविल सोसाइटी आंदोलनों की शुरुआत JNU से ही हुई।
हम सबको औरों की चिंता थी, पुलिस एनकाउंटर में मरने वालों की, ट्राइबल्स जिनकी जमीन लगातार उनके हाथ से निकल जा रही थी, महिलाओं के विरुद्ध अत्याचार। कोई ऐसा मुद्दा नहीं था जिस पर JNU के छात्र और अध्यापक टिप्पणी या जुलूस नहीं निकालते थे। लेकिन कभी भी किसी सत्ता पक्ष ने JNU को इतनी घृणा से नहीं देखा जितना कि ये प्रेजेंट रेजीम देखती है। तीन साल से लगातार एक के बाद एक अटैक्स, हमलों का दौर जैसे खत्म ही नहीं हो रहा है। समाज में तो कैंपेन शुरू कर दिया गया है, शट डाउन JNU जैसे हैशटैग, इसको लेकर बंद कर दो ये यूनिवर्सिटी, नाम और निशान मिटा दो। कहा जाता है कि JNU की फंडिंग पूरी तरह से बंद कर देनी चाहिए। क्या अब हायर एजुकेशन की फंडिंग काट कर व्हाट्सएप यूनिवर्सिटी में जहर घोलने के नए तरीके सिखाए जाएंगे? जो कुछ JNU में हुआ और आगे भी होता रहेगा, इस पर हमारे और आपके विचार हैं, मगर हम ये जानना चाहते हैं आज कि इस सत्ता पक्ष को JNU पर क्यों गुस्सा आता है। इस सवाल को जानने के लिए मेरे साथ दो मेरे मेहमान हैं। मेरी पहली मेहमान है शतरूपा चक्रवर्ती, मेरी दूसरी मेहमान है अपेक्षा प्रियदर्शनी। शतरूपा SFI से हैं और अपेक्षा प्रियदर्शनी नया स्टूडेंट्स ऑर्गेनाइजेशन है बासो करके, School of Arts and Aesthetics में है और फिलहाल के जो JNUSU है उसके स्कूल के काउंसलर हैं। शतरूपा, मैं आपसे बात शुरुआत करता हूं। आप दो हज़ार सोलह और सत्रह में जब JNU के ऊपर इतना तीव्र अटैक शुरू हुआ तब से लेके, सवाल मेरा बेसिक यही है, आज और अतीत में भी इतनी ज़्यादा परेशानी क्यों है JNU से? क्या है JNU जो एक एक आदर्श JNU है जिसमें आप जैसे छात्र आए, हम जैसे भी पहले आए थे, क्या वजह है कि इतना गुस्सा?
देखिए, ये बहुत ही अच्छा सवाल है और जिसका जिक्र आपने इंट्रोडक्शन में किया है कि JNU किस तरह से बना है, किन किन मुद्दों को लेके पिछले समय में भी प्रोटेस्ट हुआ करता था और आज के दौर में भी अलग अलग विषय पे प्रोटेस्ट JNU में चलता आया है। अब सत्ता को JNU से इतना परेशानी क्यों होती है, इसका मुख्य कारण इसमें है कि JNU के छात्र पिछले कई साल में सरकार की जो जो नीतियां आई हुई है, सारे नीतियों के ऊपर JNU के छात्र बहुत मुखर तरीके से अपना आंदोलन तीव्र तरीके से लेके आगे आया है। दो हज़ार चौदह में सरकार जब आई थी, उसके बाद JNU के छात्रों के आंदोलन के नेतृत्व में यू जी सी के सामने नब्बे दिन का एक प्रतिरोध चला। उस आंदोलन के तहत यू जी सी को अपना जो सर्कुलर है, जो जिसमें फेलोशिप को स्क्रैप कर दिया गया था, रिसर्च फेलोशिप को, उसको वापस लेना पड़ा। और उसके बाद तमाम सारे मुद्दों को लेके JNU के स्टूडेंट्स सड़कों पे निकले हैं, आंदोलन किए हैं। और आज इसका एक छवि आप देख सकते हैं कि अलग अलग विश्वविद्यालय में छात्र बहुत मुखर तरीके से सामने आ रहे हैं और बात कर रहे हैं। अभी हाल ही में जो है सी ए ए, N R C, N P R को लेके स्टूडेंट्स बहुत आ, कश्मीर के मुद्दे थे, उसके पह, पहले
और एन आर सी के ऊपर, उसके पहले कश्मीर का मुद्दा था, you U A P A के अमेंडमेंट के बारे में बात, उसमें भी प्रोटेस्ट हुए थे।
हाँ, इनफैक्ट मैं तो कहूँगी कि किसान आंदोलन, किसानों का मुद्दा, महिलाओं के मुद्दे, सारे मुद्दों को लेके JNU के छात्र आगे आगे मोर्चा खुले हैं। अब सरकार की तरफ से ये एक नैरेटिव क्रिएट करने की बहुत कोशिश किया जा रहा है कि छात्र होते हैं पढ़ने के लिए, वो पॉलिटिक्स क्यों करते हैं। दरअसल हम समझते हैं कि हम इस समाज में रहने वाले एक रिस्पॉन्सिबल नागरिक है और हम लोगों को अगर इस समाज को बेहतर तरीके से कल्पना करना है और समाज को बेहतर बनाना है तो सारे मुद्दे जो समाज के लोगों को इफेक्ट करता है उनके ऊपर बात करनी होगी। और यूनिवर्सिटी के स्टूडेंट्स, जहाँ पे एक बैटल ऑफ आइडियाज़ का कल्चर सेलिब्रेटेड होता है, वहाँ पे स्टूडेंट्स को इन सब बातों पे बात करनी पड़ेगी।
अपेक्षा, सबसे पहले तो मैं हमारे श्रोताओं को ये भी बताना चाहता हूँ कि अपेक्षा पे बहुत तीव्र हमला हुआ था जिस दिन जो मुखौटा मास्क पहन के जो लोग आए थे JNU में पिटाई करने के लिए, इनका हाथ फ्रैक्चर हो गया। उम्मीद करते हैं कि आप जल्दी आपका हाथ ठीक हो जाए और आपको ज़्यादा तकलीफ़ नहीं उठानी पड़े। शतरूपा बात कर रही थी यू जी सी के आंदोलन को लेके। हम एक चीज़ देखने आ रहे हैं कि दो हज़ार चौदह से जब से ये सरकार आई है, उसके बाद दो हज़ार उन्नीस से पे भी शुरू हुई है, हायर एजुकेशन पे एक कंसिस्टेंट अटैक रहा है।
जी।
यूनिवर्सिटी एक place of ideas and debate and deliberation, dissent भी हमेशा से रहा है। हम ये मानते हैं कि समाज में, कोई भी डेमोक्रेटिक समाज में किसी को नहीं बोलने का हक नहीं छीना जा सकता। इन सब माहौल में JNU एक तरह से लीडरशिप प्रोवाइड करती आ रही है। आप लोगों को प्रेजेंट यूनियन में और विश्वविद्यालयों के यूनियन से, बाकी जगह के छात्रों से किस तरह का सपोर्ट आपको देखने को मिल रहा है?
देखिए, ये आज हम लोगों का आंदोलन तकरीबन पचहत्तर डेज़ हो चुके हैं।
हम्म
इसको अट्ठाईस अक्टूबर से शुरू किया था हमने ये प्रोटेस्ट, और फ़ी हाइक और हॉस्टल मैनुअल के खिलाफ जो हमारा प्रोटेस्ट था वो यूनियन का कॉल अट्ठाईस अक्टूबर दो हज़ार उन्नीस से चल रहा है।
ये जो फी हाइक के खिलाफ जो, हाँ जी।
और उस इस पूरे मूवमेंट के दौरान सिर्फ मतलब देश भर के अलग अलग कोनों से नहीं, हमें दुनिया भर के अलग अलग कोनों से आए हैं सॉलिडारिटीज़ और सपोर्ट। यहाँ तक कि जैसा जैसा हम लोगों ने फॉलो किया है, हमारे प्रोटेस्ट की वजह से आई I T जैसे यूनिवर्सिटीज़ में, एफ टी I I और S R F T I जैसे यूनिवर्सिटीज़ में भी जो फ़ी हाइक इम्प्लीमेंट करने की बात थी उसको रिवाइज़ किया गया है।
हम्म हम्म
तो इस तरीके का इम्पैक्ट एक रखता है JNU का जो मूवमेंट होता है, JNU का जो छात्र संघर्ष है, वो इस तरीके का इम्पैक्ट रखते हैं बाकी सारे छात्र आंदोलनों पे कि हमारे यहाँ से जो मुद्दे उठाए जाते हैं वो देश भर के यूनिवर्सिटीज़ में वो मुद्दे उठते हैं और उन चीज़ों को लेके एजिटेशन होता है।
हम्म हम्म
इससे पहले भी हमारी जब दो हज़ार सत्रह में हमारे यहाँ एक सेक्सुअल हरासमेंट रिड्रेसल एक बॉडी थी जी एस कैश, उसको बंद किया गया इसी वाइस चांसलर वाइस चांसलर द्वारा, और एक आई सी सी एक तरीके से एक पपेट बॉडी उसको बिठाया गया।
जी हम्म
आप देखेंगे बी एच यू में उस दौरान जब एक सेक्सुअल हरासमेंट का केस हुआ और वहाँ की लड़कियाँ सारी उठ के आई, उन्होंने भी J N U model of G S cash का एक डिमांड डिमांड सामने रखा।
हम्म
तो इस तरीके से हर आंदोलन JNU का एक तरीके से रोल मॉडल बना है अलग अलग यूनिवर्सिटीज़ में।
हम्म
जिस दिन ये अटैक हुआ है पाँच तारीख को शाम में, पाँच तारीख के रात से तकरीबन बीस शहरों में एक साथ प्रोटेस्ट शुरू हुआ है JNU की सॉलिडारिटी में।
हम्म
तो that itself shows कि किस तरीके से सारे स्टूडेंट्स जो हैं देश भर के और दुनिया भर के, एक स्टेटमेंट आया है हमारे यहाँ जहाँ more than two fifty academicians internationally उन्होंने वाइस चांसलर का रेजिग्नेशन चाहा है because of whatever happened. तो इस तरीके की सॉलिडारिटीज यूनियन को आई।
शतरूपा, आपको क्या लग रहा है कि माहौल धीरे धीरे देश में ऐसा बनता जा रहा है कि एक तरफ तो सरकार की तरफ से कोशिश हो रही है कि कॉन्स्टेंटली टारगेट को शिफ्ट करता रहा जाए, जैसे JNU के कॉन्टेक्स्ट में ओरिजिनल मुद्दा था फी हाइक के खिलाफ आंदोलन, अब जो है इमीडिएट डिमांड जो है फी हाइक तो है ही वो, लेकिन थोड़ा बैकग्राउंड में चला गया है। और अब मेन इशू होता है कि जो लोग जो कपड़े मुंह पे बांध के जो आए थे उनकी आइडेंटिटी क्या है, उनके खिलाफ एक्शन होना चाहिए, वाइस चांसलर को हटाना चाहिए। तो एक तरह से बड़ी सक्सेसफुली सिचुएशन को डिफ्लेक्ट करती जा रही है। ऑलरेडी जामिया में जो प्रोटेस्ट चल रहा था वो थोड़ा हम लोगों के जो न्यूज़ मीडिया है उसके उसमें बैकग्राउंड में चला गया है। सी ए ए को लेके जो जो आंदोलन देश के और जगह हो रही है उनको उतनी स्पेस नहीं मिल रही है। तो इसको आप लोग जो पॉलिटिकल एक्टिविस्ट हैं इसको कैसे कर, आ, काउंटर करेंगे और कैसे इंश्योर किया जा सकता है कि जो चीज़ें जो स्टैंड जो लगातार जो मई के री इलेक्शन के बाद हम लोग देख रहे हैं कि एक के बाद एक आर टी आई का डाइल्यूशन, Unlawful activities you know act में जो अमेंडमेंट हुआ, कश्मीर में जो वो जो इनिशिएटिव सरकार ने लिए, इन चीज़ों को कैसे रिवाइव करके और डाइवर्जेंट इश्यूज को यूनाइट करके एक कॉमन टारगेट के खिलाफ आंदोलन छेड़ा जा सकता है ऑफ वेरियस ग्रुप्स टुगेदर, क्या स्ट्रैटेजीज अपनाई जा सकती हैं?
देखिए, मैं कहूँगी कि एक तरफ से ये अच्छा हो रहा है कि अलग अलग जगह पे अलग अलग विषय पे आज आंदोलन हो रही है, उसके उसका एक यूनाइटेड तरीके से जो आप सजेस्ट कर रहे हैं उसका एक इम्पोर्टेंट उसका एक इम्पोर्टेंस और इम्पैक्ट है। लेकिन मैं ये कहूँगी कि हर एक जगह पे जो अलग अलग विषय विषय पे आंदोलन हो रही है अभी, वो बहुत इम्पोर्टेंट है और वो चलनी चाहिए। अब JNU में इन लोगों का ये नियत रहा है और हम लोगों ने देखा भी है कि एक मुद्दे मुद्दा अगर उठ के आया है सामने, उसको दबा के कुछ और लाया जाए। लेकिन JNU के आंदोलन में भी पिछले पचहत्तर दिन से जो अपेक्षा बोल रही थी चल रहा है आंदोलन, स्टूडेंट्स अपने मांग को लेके अटल है, वो लोग हट नहीं रहे हैं कि फी हाइक का मुद्दा है, फी कम होगा उसके बाद ही हम आगे बढ़ेंगे। क्योंकि बीच में बहुत सारे जो है कंफ्यूजन क्रिएट करने की कोशिश की गई। आपको अभी भी पता होगा कि न्यूज़ में ये चल रहा है कि फ़ी हाइक रोल बैक कर दिया गया है। ये दरअसल झूठ फैलाने का एक एक मिस इन्फॉर्मेशन है।
मिसइंफॉर्मेशन है एक तरह का,
कुछ नहीं हुआ है अभी तक, रोल बैक नहीं हुआ है और जो रोल बैक के बारे में बोला जा रहा है वो दरअसल एक ही सेमेस्टर के लिए बोल रहे हैं, उसमें कोई क्लैरिटी नहीं है। हम लोग कोई बाजार में नहीं है जहाँ पे किसी तरह की जो है बार्गेनिंग प्रोसेस चलेगा। हम लोगों का मांग ये है कि education should be accessible for all, it should be affordable for all, और एडुकेशन के लिए हम लोग कोई किसी तरह की जो है बार्गेनिंग प्रोसेस में नहीं जाएंगे, हम फी हाइक मंजूर नहीं करेंगे, वो हम मंजूर नहीं है। तो आ, हम बोलेंगे कि अलग अलग प्रोटेस्ट जो है उसमें एक सॉलिडारिटी बिल्डिंग हो सकती है। जैसे JNU के स्टूडेंट्स जामिया में जा रहे हैं, सॉलिडारिटी दे रहे हैं, जामिया के स्टूडेंट्स JNU में आ रहे हैं, सॉलिडारिटी दे रहे हैं।
JNU आ रहे हैं,
कश्मीर के इशू को लेके प्रोटेस्ट हुआ है, JNU के स्टूडेंट्स बाहर गए हैं,
जो पूर्व छात्र रहे हैं वो लोग भी उभर के सामने आ रहे हैं,
सामने आ रहे हैं। सब लोग अलग अलग जगह पे, बहुत सारे लोग जो पूर्व छात्र थे वो लोग अपने अपने क्षेत्र में हैं अभी।
स्टेटमेंट इशू कर रहे हैं, प्रोटेस्ट हो रहे हैं,
हाँ, वो लोग JNU के लिए भी स्टेटमेंट इशू कर रहे हैं, C A N R C N P R को लेके भी हो रहा है।
और साथ ही सी ए ए और N R C.
और ये ज़रूरी है कि हर एक जगह पे जो है अलग अलग विषय पे आज प्रोटेस्ट हो, सरकार को ये महसूस हो कि वो आज जिस तरह से तानाशाह चला रहा है, जिस तरह से पार्लियामेंट में एक पावर गेम चल रहा है, बेसिकली किसी के कॉग्निसेंस, किसी के ओपिनियन को आ, सामने आ, आ, मतलब मद्देनज़र नहीं रख के जो है अपना ही मनमानी चला रहे हैं ये सरकार, ये नहीं चलेगा। देश के अलग अलग प्रदेशों में लोग सड़क पे आएंगे और आंदोलन होगी।
अपेक्षा, शुरुआत से ही जवाहरलाल नेहरू यूनिवर्सिटी में जो स्टूडेंट पॉलिटिक्स थी उसकी जो आ, का जो शेप और जो आ, जो जिस नेचर था वो अलग विश्वविद्यालयों में और विश्वविद्यालयों में आ, उससे कुछ अलग होता था। कई चीज़ें जो और कैंपसेस में बिल्कुल कॉमन प्रैक्टिस होती थी वो JNU में नहीं देखने को मिलती थी। सबसे बड़ी है कि चुनाव के समय लड़ाई झगड़ा, मारपीट, वायलेंस वो देखने को नहीं मिलती थी।
लड़ाई
JNU में शुरू से एक और प्रथा को लेकर जो कैंपसेस में आम बात है उसको लेके बहुत ही नेगेटिव एटीट्यूड होता था। यहाँ पे रैगिंग करके कोई कॉन्सेप्ट नहीं होता था, बल्कि आप जब जाते थे तो जो सीनियर छात्र होते थे वो welcome करते थे कि नए छात्र आ रहे हैं, उनको किस तरह से उनको सुविधा किया जाए ताकि वो कंफर्टेबली ईज हो जाए यूनिवर्सिटी सिस्टम को और एक नई किस्म की एजुकेशनल प्रैक्टिस को वो फॉलो कर सके।
नहीं।
जो क्योंकि कई ऐसे छात्र होते थे जो और विश्वविद्यालय में अपना ग्रेजुएशन या पोस्ट ग्रेजुएशन करके आए हुए होते थे। तो आज के तारीख में जब इतना कुछ हो गया, JNU पे इतने सालों से अटैक हुआ, कितना इस छात्र मूवमेंट का कितना ओरिजिनल कैरेक्टर बचा है और कितना ख़त्म हुआ, और अभी भी बाकी यूनिवर्सिटीज़ के स्टूडेंट पॉलिटिक्स से किस तरह के डाइवर्जेंसेस हैं?
सर देखिए, बात यह है कि हमारी जो यहाँ पे लड़ाई है, हम शुरू से यही कहते आ रहे हैं कि ये लड़ाई हमारी विचारधाराओं की लड़ाई है और जिस तरीके से सरकार ने अटैक किया है उस अटैक को हम अपनी विचारधाराओं पे ही एक अटैक देखते हैं, क्योंकि आज जब पॉलिटिकल ऑपोजिशन के नाम पे हार्डली कुछ बच गया है इस देश में, इस समय पर सबसे बड़ा जो पॉलिटिकल ऑपोजिशन इमर्ज किया है वो छात्रों के तरफ से इमर्ज किया है और इसीलिए उन्हें अपनी विचारधारा को बढ़ोतरी देने में उनके लिए सबसे ज़रूरी है कि वो विश्वविद्यालयों पर अटैक करें, क्योंकि अगर लोग सोच नहीं पाएंगे, अगर उनके सोचने की फैकल्टी नम हो जाएगी तो लोग सवाल उठाना बंद कर देंगे।
हम्म जी हम्म हम्म हम्म
आज हम लोग जब ये लड़ाई करते हैं, आप अभी भी देख लीजिए, एक एक रिवाज होता है JNU में, जब नया साल शुरू होता है तो सारे जो छात्र संगठन हैं वो एडमिशन के एरिया में बैठ के एक एडमिशन असिस्टेंस करते हैं, जहां पर वो छात्रों को सिर्फ उनके एडमिशन के प्रोसेस में हेल्प नहीं करते, बल्कि जब तक उनका हॉस्टल अलॉटमेंट नहीं होता है उन्हें अपने कमरों पर रखते हैं, उन्हें अपने मेस में वो लोग खाना खिलाते हैं।
हम्म
तो ये पूरे रिवाज जो है, अभी भी पूरी कोशिश है JNU में कि हम इन रिवाजों को पकड़े रखें, चाहे किसी भी तरीके का अटैक हमारे ऊपर आए। अगर आप इस अटैक के रिटेलिएशन में जो पाँच तारीख को हुआ है, अगर आप रिटेलिएशन में देखेंगे तो JNU के जो छात्र हैं वो मारपीट पर नहीं उतरे।
बिल्कुल।
JNU के छात्र हैं उस दिन भी, पाँच तारीख को भी वो लोग सब साथ आए, इतने मारपीट के बाद भी सब साथ आए, सब साथ में मार्च करके निकले और एक दूसरे को उन्होंने हौसला अफजाई दी और बाहर के भी जो सिविल एक्टिविस्ट थे उनके साथ मिलकर उन्होंने जो है एक सिचुएशन को काम करने की कोशिश की, जहां पुलिस, सिक्योरिटी गार्ड्स, प्रशासन कोई भी ये सहानुभूति नहीं एक्सप्रेस कर पाया, वहाँ स्टूडेंट्स ने आपस में वो हौसला अफजाई की है। साबरमती हॉस्टल के छात्र जो पाँच तारीख के बाद सो नहीं पा रहे थे, रोज़ पूरे कैंपस भर से स्टूडेंट्स मार्च करके साबरमती हॉस्टल जाते थे, वहाँ पे चाय का एक गुरिल्ला ढाबा कहते हैं हम लोग, वो लगाते हैं ताकि उन स्टूडेंट्स को वो हौसला अफजाई मिले, ताकि वो रह पाए, ताकि वो डरे ना। तो ये चीज़ है JNU का कल्चर, यही JNU बनाता है और यही है JNU के पॉलिटिक्स में जो बाकी कैंपसेस से अलग है।
शतरूपा, तीन साल से लगातार JNU पे अटैक होते आ रहे हैं। इसके दौरान बहुत सारे आंदोलन हुए। इन आंदोलनों के चलते बाकी यूनिवर्सिटीज़ के जो स्टूडेंट ग्रुप्स हैं, उनके जो स्टूडेंट यूनियंस हैं, उनको किस तरह से इन्फ्लुएंस किया और किस तरह से क्या किस हद तक हम क्या कह सकते हैं कि कुछ हद तक JNU की राज, छात्र राजनीति का जो कल्चर है ये दूसरे विश्वविद्यालयों में, दूसरे एजुकेशनल इंस्टीट्यूशंस में किसी हद तक थोड़ा एक्सपोर्ट हो पाया है?
आ, मैं ये कहूँगी कि आ, सारे जो आंदोलन हुए हैं पिछले इतने सालों में, आ, वो सारा आंदोलन मतलब it's complementary to each other, क्योंकि JNU में जब दो हज़ार सोलह में अटैक हुआ, एंटी नेशनल कहा गया यूनिवर्सिटी को, उस दौरान आप अगर देखेंगे आईआईटी मद्रास में प्रोटेस्ट हो रहा था, यूनिवर्सिटी ऑफ हैदराबाद में प्रोटेस्ट हो रहा था, एफटीआईआई में प्रोटेस्ट हो रहा था, अलग अलग जगह पे अलग अलग विश्वविद्यालय के अंदर,
हमने हाल में देखा है कि इवन बहुत कंजर्वेटिव इंस्टीट्यूशंस जैसे आई I am और वो भी अहमदाबाद में, वहाँ
राइट,
जी,
पे भी सी ए ए के खिलाफ आंदोलन हुआ।
लॉ यूनिवर्सिटीज़ में।
लॉ
बहुत सारे विश्वविद्यालय में जो है प्रोटेस्ट चल रहे हैं। अब JNU में हमला करके सरकार को लगा था कि JNU का नाम बदनाम किया जाएगा, पब्लिक इमेज जो है उसको ख़त्म कर दिया जाएगा। लेकिन हम कहीं ना कहीं ये कहना चाहते हैं कि गवर्नमेंट ने जो किया वो बेसिकली बैकफायर कर गया, क्योंकि जब भी किसी चीज़ को दबाने की प्रयास की जाती है वो और बढ़ चढ़ के उभर के आता है। और आज छात्र आंदोलन जिस पैमाने पे पहुंच गई है, सारे विश्वविद्यालय के अंदर आंदोलन हो रहे हैं, जहाँ जहाँ पे इलेक्शंस हो रहा है आप देख लीजिए, वहाँ पे ABVP को स्टूडेंट्स वोट नहीं दे रहे, वहाँ पे प्रोग्रेसिव डेमोक्रेटिक सेक्शन से लोग इलेक्ट होके आ रहे हैं। तो इसका एक असर आ, मेरे ख्याल से JNU का जो आंदोलन है, JNU का जो प्रोग्रेसिव इतिहास रहा है और पिछले समय में JNU में जिस तरह के आंदोलन हुई हैं, जिस तरह से लोग आ, कुछ सवालों को सामने रखते हुए आंदोलन में आए हैं, इसका एक इम्पैक्ट हर जगह पे पड़ा है।
अपेक्षा, एक चीज़ हमको और देखने को मिलती है कि काफ़ी लंबे समय के बाद समाज में एक तरह से दोबारा से प्रोटेस्ट का कल्चर फैल रहा है। एक वक्त आ गया था, खासतौर से liberal liberalism post neo liberal India बनने के बाद नाइन्टीज़ के बाद से, कि बीच में एक ऐसा पीरियड आ गया था जहां छात्र राजनीति में से जोश निकल गया था। हम समझना चाहते हैं कि JNU के छात्रों में मतलब जो जिस तरह का जोश हमको पिछले दो हज़ार चौदह ऑनवर्ड से जो देखने को मिल रहा है, बीच में काफ़ी सालों तक नहीं देखने को मिला था। एक तरह से स्टूडेंट पॉलिटिक्स अलग था जवाहरलाल नेहरू यूनिवर्सिटी का, लेकिन वो एक सर्टन फिट फॉर्मूला में बैठ गया था। क्या वजह है कि उस दौर से निकल के यहाँ पे हम फिर से एक नया जोश और नया उत्साह देख पा रहे हैं?
देखिए सर, एक बात तो ये भी है कि JNU को दो हज़ार सोलह में खास करके जब फरवरी का वो इंसिडेंट हुई, पूरी घटना हुई, और जिस तरीके से एक मीडिया लाइमलाइट, हाँ वो डिफेम तो किया ही गया, स्टूडेंट्स को मीडिया ट्रायल पे डाला गया, बट जिस तरीके से JNU की दीवारें खुली मीडिया हाउसेस के लिए, आज ऐसा हो गया है कि एक कहीं कुछ एक अगर कोई इंसान गिर भी जाता है तो वो न्यूज़ बन जाता है।
बिल्कुल डिफेम किया गया।
इस तरीके का माहौल JNU में हो गया है, मतलब मीडिया एक्सपोजर उतना ज़्यादा हो गया है। पर दो हज़ार सोलह से पहले के पीरियड में ऐसा नहीं है कि वहाँ छात्र आंदोलन नहीं हो रहे थे, बिल्कुल हो रहे थे। ये बात बार बार इस दौरान भी कही जा रही है कि जब आ, उस दौरान में मनमोहन सिंह कैंपस में आए थे तब वहाँ के छात्रों ने उन्हें काला झंडा दिखाया था, क्योंकि वो आ, उनके ऑपोजिशन में खड़े थे, उनकी नीतियों का ऑपोजिशन कर रहे थे। जब ऑपरेशन ग्रीन हंट की बात हो रही थी, JNU के छात्रों ने उसके खिलाफ भी आवाज़ उठाई थी और प्रोएक्टिवली उसके खिलाफ में खड़े हुए थे, और जो भी फैक्ट फाइंडिंग टीम्स जाती थी इन एरियाज में उनके साथ अकम्पनी करते थे। तो ऐसा नहीं है कि आंदोलन नहीं चल रहे थे, पर उनका एक तरीके से रुख बदला है, एक तरीके से कंसोलिडेशन हुआ है इस सरकार के आने के बाद, क्योंकि जिस तरीके का एक डायरेक्ट अटैक हुआ है कैंपस पे, ब्रिक बाय ब्रिक जो कहते हैं कैंपस का पॉलिसी लेवल चेंज करने की, उसका जो एसेंशियल कैरेक्टर है JNU का, उसको बदलने की कोशिश की गई है। ऐसी कोशिश पहले कभी नहीं शायद JNU के लोगों ने देखी है, जिस तरीके से आज हो रहा है कि आपकी जो मतलब जो टॉप डिसीजन मेकिंग मीटिंग्स होती हैं उनके जो लेड आउट प्रोसीजर्स है आप उसको वायलेट कर रहे हैं, जो टॉप मोस्ट प्रोफेसर्स हैं, जो एग्जीक्यूटिव काउंसिल मेंबर्स होते हैं, आप उन्हें नहीं आने देते हैं। तो इस तरीके का वायलेशन पहले कभी नहीं देखा।
हम हमको एक चीज़ देखने को बहुत मिलता है JNU में, पहले भी देखने को मिलता था, अभी फिर से देखने को मिल रहा है कि स्टूडेंट्स और टीचर्स में एक बहुत एक्टिव कोलैबोरेशन, एक तरह से डायलॉग और एक दूसरे की मदद करना। जब छात्रों का मुद्दा होता है जिसमें छात्रों को विक्टिमाइज किया जाता है तो उसमें अध्यापक आ जाते हैं और वाइस वर्सा उस तरह से देखने को मिलता है। एकेडमिक काउंसिल्स में हमने देखी है JNU के कॉन्टेक्स्ट में कि किस तरह से डिसीजंस को थोप दिया जा रहा है। तो इस सिचुएशन में क्या आपको लगता है कि जिस तरह से एक ओवरऑल एक सोसाइटी में छवि बनाई जा रही है कि JNU के स्टूडेंट्स यूजलेस हैं, आपने जो बात पहले उठाई थी शतरूपा की स्टूडेंट्स को पॉलिटिक्स नहीं करना चाहिए, बहुत बड़ी विडंबना है कि जिस सरकार में बहुत ऐसे मंत्री हैं जो स्टूडेंट पॉलिटिक्स से ही निकल के आए हैं और जो प्रधानमंत्री हैं वो खुद नवनिर्माण मूवमेंट में थोड़े इनिशियली एक्टिव थे, तो ये बड़ी विडंबना है।
एग्जैक्टली। हम्म।
तो आपको क्या लगता है कि आ, युवा फिर से एनर्जाइज कर पाएगी समाज को? मतलब उम्मीद करना एक अलग बात है, लेकिन उम्मीद के पीछे एक डिटर्मिनेशन भी होना चाहिए जिसमें बहुत पर्सनल रिस्क उठाने की बात है।
डेफिनेटली।
अपेक्षा का आज हाथ टूटा है, कल को कुछ और लोगों पे कुछ और हमला हो सकता है, परसों आपकी ज़िंदगी खतरे में पड़ सकती है, नौकरी नहीं मिलने का सवाल हो सकता है, पेरेंटल प्रेशर होगा कि ये सब इस रास्ते पे क्यों चल रहे हो, तो आप लोग कैसे कोप करेंगे?
देखिए, जब भी कोई प्रोटेस्ट होता है उसके पीछे वजह भी होते हैं। आज देश के अंदर अनएम्प्लॉयमेंट का सिचुएशन देख लीजिए, अगर युवा अपने हक को लेके, अपनी डिमांड्स को लेके सामने नहीं आएंगे तो कौन आएगा? आज छात्र के मामले में जब फी वृद्धि हो रहा है, जब छात्रों को पता है कि अगले सेमेस्टर में फ़ी भर के हम यूनिवर्सिटी में दाखिला नहीं ले पाएंगे, तब उनको आना पड़ेगा। तो ये छात्र और युवा समझ रहे हैं और इसके वजह से जो है सारे लोग आज रास्ते पर है। इस रिजीम में मैं बोलूँगी कि दो चीज़ हुआ है। एक तो एक ब्रॉडर यूनाइटेड स्ट्रगल जो है लॉन्च हुआ है, सारे ऑर्गेनाइजेशंस बहुत सारे डिफरेंसेस रहने के बावजूद भी कॉमन मिनिमम प्रोग्राम पे लोग साथ में आए हैं और आंदोलन में भागीदारी ले रहे हैं। दूसरा, यूनिवर्सिटी के कॉन्टेक्स्ट में टीचर्स और स्टूडेंट्स का साथ में आना, ये एक बहुत ही इम्पोर्टेंट टर्न है, क्योंकि टीचर्स, सिविल सोसाइटी के लोग, सारे लोग, बहुत सारे लोग आ रहे हैं, क्योंकि कहीं ना कहीं सब लोगों को आज लग रहा लगता है कि प्रोटेस्टर्स जो प्रोटेस्ट कर रहे हैं उनका डिमांड्स का एक जेन्युइनिटी है और इस जेन्युइनिटी को सामने रखते हुए हमको इस प्रोटेस्ट का हिस्सा बनना है, साथ देना चाहिए।
बहुत इंपॉर्टेंट घटना। और सिविल सोसाइटी के भी लोग, मतलब फिल्म स्टार आ रहे हैं आपके कैंपस में सपोर्ट करने के लिए।
तो मेरे ख्याल से इतने सारे होपलेसनेस के अंदर भी हम इसको इस तरह से देखते हैं कि कहीं ना कहीं होप है, एक एनर्जी है, एक पॉजिटिव एनर्जी है। अलग अलग लोग अलग अलग तरीके का क्रिएटिव एक्सप्रेशंस लेके प्रोटेस्ट में हिस्से हिस्सा ले रहे हैं। एक यूनाइटेड सॉलिडरिटी आ रही है, सामने देखने को मिल रहा है हमें। और इस सरकार के जो नीतियाँ है उसको बहुत ही शार्प तरीके से जो है एक चैलेंज उनके सामने रखा जा रहा है।
धन्यवाद। हम लोगों का समय काफ़ी ज़्यादा हो गया है आज की चर्चा में, क्योंकि अपने पुराने यूनिवर्सिटी के बारे में बात करते करते मतलब हमको मतलब बहुत चीज़ों को कवर किया। हम सबसे बड़ी बात जो हमको इस पर्टिकुलर इतिहास के दौर में देखने को मिल रहा है वो ये है कि दोबारा से छात्रों के इनिशिएटिव में पूरा समाज तरह तरह के सवाल पूछने लग रहे हैं। इससे जो हम लोगों का भविष्य है वो काफ़ी हद तक उम्मीद भरा हुआ लगता है, जैसे कि शतरूपा ने कहा। नमस्कार।